सो हेलो ट्रेडर्स, आज था मंडे। आज मेरे लाइफ में दो अनएक्सपेक्टेड चीज़ें हुई है। एक तो सबसे पहले मैंने, मुझे आज ट्रैवल करना था तो मैंने आज फ्लाइट मिस की है लाइफ में फर्स्ट टाइम। और जितनी ही वॉलेटिलिटी मार्केट में थी उतनी वॉलेटिलिटी मेरे साथ रियल लाइफ में हो रही थी। मैंने फ्लाइट मिस किया, उसके बाद दोबारा फ्लाइट पकड़ना था तो वो एक डेढ़ घंटा डिले हो गया। फाइनली अब जाके मैं जहाँ मुझे पहुँचना था अब जाके मैं पहुँचा हूँ और अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ रिकॉर्डिंग। तो मार्केट का हाल बहुत बुरा है। जो ये डिस्कस किया जा रहा है कि चाइना में पैसे लग रहे हैं और इंडिया को क्विट करना है, दो तीन साल का जो पॉइंट चल रहा है, अब कहीं ना कहीं जिस हिसाब से सेल ऑफ, अब देखो इसमें हम बहाना ये बोल सकते हैं कि इलेक्शन की वजह से हो रहा है। अगर इलेक्शन की वजह से सोल पर्पस की वजह से हो रहा है तो कहीं ना कहीं इंपैक्ट कहीं और भी आना चाहिए। अब अगर हम डिस्कस करते हैं डिटेल में चीज़ों को, कहाँ है, क्या मार्केट यहाँ से मोमेंटम कर सकता है, रिटर्न घूम सकता है, या कल अगेन हम लोग यहाँ पर सेल ऑफ देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, डिटेल में डिस्कस करते हैं इस वीडियो के अंदर। ऑलराइट ट्रेडर्स, सो क्विकली हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे, बहुत लेट हो गया ऑलरेडी वीडियो बनाते हुए और आप लोगों को थोड़ा सा लेट मिलेगा ये वीडियो, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग निफ्टी के ऊपर बात करेंगे कि निफ्टी का जो मेजर सपोर्ट है वो कहाँ पर है, एक बार वो देख लेंगे हम लोग। तो निफ्टी का जो यहाँ पर हम लोगों ने डिस्कस किया था कल के दिन पे, इसको हम लोग एज एन टच के हिसाब से कंसीडर कर रहे थे, बट टच के हिसाब से नहीं, इसने कहीं ना कहीं ब्रेकडाउन दे दिया है और उसका कहीं ना कहीं प्रूफ जो है वो आज का कैंडल बन चुका है, वो है ब्रेकडाउन। तो अगर हम लोग इसके पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर आते हैं तो यहाँ पर हमको क्लियरली दिख रहा है, ये टॉप टू बॉटम ने अगर फिबोनाची ड्रॉ किया तो ये जो जोन्स हैं यहाँ पर, ये इसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, यहाँ पर आपको ध्यान देना है। ये, ये जो जोन है हमारा, इसके ऊपर अपने को फोकस करना है। ये जो अपना जोन है ये है हमारा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड वाला, ओके। यहाँ पर हमको देखना है कल अगर लेट्स से मार्केट फ्लैट खुलता है, हल्का फुल्का गैप अप खुलता है, तो twenty five thousand is the first rejection level, जहां पर मेजोरिटी यहाँ पर सेलर्स हम लोगों को दिख रहे हैं। जैसे कि हम लोग यहाँ पर देखेंगे ट्वेंटी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास हम देखते हैं तो कुछ खास हम लोगों को यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट नहीं दिख रहा है। जो मेजर हम लोग को ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है वो दिख रहा है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास, which is one lakh eighty four thousand. तो मार्केट इसको इतना इजीली ब्रेक करने के लिए नहीं देगा। अगर ब्रेक करता है देन इसका फिर नेक्स्ट रिजेक्शन लेवल जो है इस जोन के आसपास है, which is twenty five thousand zero nine zero. यहाँ पर हमको देखने के लिए मिल सकता है। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड नाइनटी के ऊपर निकलता है तो twenty five thousand one eighty will be the next rejection zone. इसके बाद फिर कहीं ना कहीं ये ट्रेंड चेंज करते हुए ऊपर की तरफ जा सकता है, हम टेलीग्राम पे डिस्कस कर लेंगे। नीचे का जो सपोर्ट लेवल है वो है जहां पर आज इसने दिया था, which is twenty four thousand seven thirty. Twenty four seven thirty को अगर वो एक बार ब्रेकडाउन करता है तो इसका नेक्स्ट सपोर्ट लेवल सीधा आता है twenty four thousand six fifty and twenty four thousand five eighty के आसपास। मार्केट में जो चीजें हम ये देख रहे हैं, जो फॉल आ रहा है ये ब्रूटल आ रहा है, और प्लस जो एक्सपेक्टेशन था कि बॉस वेडनेसडे के दिन पे आरबीआई पॉलिसी जब तक नहीं आती है मार्केट में तब तक मार्केट थोड़ा सा शांत रह सकता है, फॉल थोड़ा बहुत रुक सकता है, रिट्रेसमेंट आ सकती है। ये जो फॉल आ रहा है ये कहीं ना कहीं ब्रूटल फॉल आ रहा है। यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि बस हम लोग कॉल को एवरेज करते हुए चलेंगे और मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा तो ये चीजें नहीं करना है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। इंपॉर्टेंट लेवल्स, अब इस पे ये भी हो जाएगा कि हम लोग का माइंडसेट जो अभी रिजेक्शन के हिसाब से काम करेगा, मतलब हमको सेल करना है, सेल करना, मार्केट क्रैश कर रहा है। सेलिंग में भी हमेशा इंपॉर्टेंटली आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि मार्केट जब भी फॉल करता है तो एक रिट्रेसमेंट देता है। रिट्रेसमेंट जैसे इस एग्जांपल को हम देखेंगे, मार्केट फॉल कर रहा था, रिट्रेसमेंट किया, यहाँ पर ट्रैप किया, उसके बाद हमको अच्छा खासा रिजेक्शन। निफ्टी पे तो कुछ नहीं, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी पे बिल्कुल जिस हिसाब से मोमेंटम किया था, लिटरली लग रहा था कि बाय ऑन डिप वाला सेटअप बन सकता है। मैं देख रहा था, फ्लाइट का इंतजार कर रहा था, बट जिस हिसाब से उसने मोमेंटम किया, मुझे कमेंट करने के लिए नहीं हुआ कि बॉस यहाँ से अब मार्केट क्या कर सकता है, क्योंकि मार्केट इतना ज्यादा वॉलेटाइल, वन साइड मोमेंटम करने के बाद और वन साइड नीचे की साइड मोमेंटम करता है, तो वो टाइम पे सबसे बेस्ट चीज होती है कि बॉस अगर एक छोटा सा स्टॉप लॉस आपका हिट हो जाता है तो मार्केट से आपको यहाँ पर एग्जिट करना पड़ेगा। तो क्विकली हम लोग अभी बात करेंगे बैंक निफ्टी के ऊपर। ये बहुत ज्यादा ब्रूटल था, बहुत लोगों के इसमें पैसे गए होंगे। आपका दिन कैसा गया कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा। I would love to know कि आपने टैकल डाउन किया या यहाँ पर आपके पैसा वगैरह नुकसान हुआ, जरूर जरूर बताइएगा इस लेवल्स पे। बात करते हैं हम लोग बैंक निफ्टी पे, तो टॉप टू बॉटम हम यहाँ पर फिबोनाची ड्रॉ करेंगे। इसका जो पहला रिजेक्शन लेवल है वो सीधा आ रहा है 51,010 के आसपास, यहाँ पर अपना रिजेक्शन है। इसके बाद नेक्स्ट जो लेवल मैं यहाँ पर डिस्कस करूंगा वो हो जाएगा ट्रेंड चेंजर 51,280, ये हो जाएगा हम लोगों का रिजेक्शन लेवल। इसको हम लोग साथ में 51,280 है, सॉरी ये, ये क्या है, ये ट्रेंड चेंजर भी है। ओके, 51,280 के ऊपर निकलता है, then we can think of कि बॉस ये एक बार 51,530 एंड ऊपर वाले लेवल्स पे मैं अभी डिस्कस नहीं करूंगा, टेलीग्राम के ऊपर मैं डाल दूंगा। यहाँ पर बॉटम का अगर हम लोग यहाँ पर डिस्कस करें तो 50,400 is the support level. Okay, इसको अगर ब्रेक करता है तो इसका नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है 50,280, उसको अगर ब्रेक डाउन करता है तो नेक्स्ट इसका सपोर्ट लेवल है 49,960 and last one is 49,800 वाला जोन। इस लेवल्स को बहुत ध्यान से समझना, याद रखना। 49,800 वाला जो लेवल है ना ट्रेडर्स, यहाँ पर मैं आपको एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके बताता हूँ, ठीक है। ये सब ध्यान रखिएगा, एक बार रिपीट करके देख लीजिएगा वीडियो का, इनकेस मैं थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ। बॉटम से लेके यहाँ पर ये फिबोनाची मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, 49,800 वाला बहुत ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करने वाला है बैंक निफ्टी के अंदर। इसको अगर ब्रेक डाउन करता है तो कहीं ना कहीं रियल गेम चेंजिंग चालू हो सकता है बैंक निफ्टी पे। मुझे ऐसा लगता है कि अब देखो मार्केट ने आज तो क्लियरली जो भी थिंकिंग थी वो कहीं ना कहीं हर किसी को, ऑप्शन सेलर को बोलिए, ऑप्शन बायर को अगर वो बाय ऑन डिप्स पे गया होगा तो वहीं पे फंसा होगा, जो साइडवे सोच रहा था उसको भी मार्केट ने कहीं ना कहीं यहाँ पर आज के दिन पे हिला डाला। तो अजम्पशन करना थोड़ा बहुत अपने को स्टॉप करना पड़ेगा, चीजों को डिटेल में समझना है, अपने लेवल्स पे आता है, सपोर्ट्स पे आता है, डबल बॉटम पैटर्न बनेगा तो ही काम की चीज है, तो ही हम लोग छोटे स्टॉप लॉस से प्लान कर सकते हैं। ऊपर जाता है तो double top pattern, bearish head and shoulder pattern कुछ बनता है तो स्पेसिफिक छोटा stop loss one ratio two, one ratio three का हमको यहाँ पर प्लान करना है। बैंक निफ्टी का जो ये वाला जोन है 49,800 हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस किया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है, बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करने वाला है। और जिस हिसाब से इसने फॉल किया है, ये जो मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है, तो एक बार को यहाँ पर स्टॉप लॉसेस खाने के बाद फिर शायद रिट्रेसमेंट कर सकता है। कल का एक थिंकिंग ये बैठ रही है कि जिस हिसाब से फॉल हुआ, फिर निफ्टी में बहुत लोगों के पास एवरेज करने के लिए कॉल वगैरह पड़ा होगा, तो कल के दिन पे फ्लैट टू नेगेटिव ओपन होने के बाद एग्जिट्स होते हैं, फ्रेश माइंडसेट बनता है सेलिंग का, उसके बाद फिर एक रिट्रेसमेंट हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। फिर भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि फिन निफ्टी के कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं जिसके ऊपर अपने को फोकस करना है। Let's start.
डिस्कस करते हैं उसके ऊपर। तो फिन निफ्टी का क्या यहाँ पर सीन है, फिन निफ्टी हम लोग क्या करेंगे, टॉप टू बॉटम हम लोग यहाँ पर रिसेंटली टॉप पकड़ा मैंने, रिसेंट बॉटम जो यहाँ पर इसने बनाया उसको हम लोग एक बार कंसीडर करते हैं। इसका जो रिजेक्शन लेवल है देखो 23.6% का कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा नज़दीक है और वहां पर अगर रिट्रेस करता है तो एक बार कोई पुल आने का चांस बन जाता है। तो इसलिए जो इसका रिजेक्शन लेवल है वो है 23,460। नेक्स्ट इसका जो रिजेक्शन लेवल है वो है 23,580। अभी जो 23,580 वाला जोन है ये है ट्रेंड चेंजर, अगर इसको ब्रेक करता है तो ऊपर वाले लेवल्स कहीं ना कहीं अचीव करते हुए दिखा सकता है, विच इज 23,720। अगर उसके ऊपर टिक जाता है तो काफी अच्छा मोमेंटम अपने को फिन निफ्टी में अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग मोमेंटम अपने को देखने के लिए मिल सकता है। चाहे आप निफ्टी देखिए चाहे बैंक निफ्टी देखिए, शॉर्ट्स जो हैं भर भर के भरे पड़े हैं, क्योंकि आज का जो ब्रूटल फॉल था वो कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो कि यहाँ पर सेलर्स को बहुत अच्छा खासा यहाँ पर बेनिफिट मिला है। कंपेरेटिवली हम यहाँ पर देखते हैं कॉल के प्रीमियम्स ज्यादा लाइक यहाँ पर टूटे जा रहे हैं और पुट के प्रीमियम यहाँ पर इंक्रीज नहीं हो रहे, तो मतलब ऑप्शन सेलर कमा रहा है, एक बेरिश माइंडसेट वाला बंदा जो कॉल शॉर्ट कर रहा है उसका ज्यादा बेनिफिट हो रहा है कंपेरेटिवली एक ऑप्शन बायर। अगर आपने पुट बाय किया होगा तो आपको इतना ज्यादा बेनिफिट नहीं हुआ जिस हिसाब से अपने को क्लियरली दिख रहा है ऑप्शन चेन के अंदर कि कॉल के प्रीमियम दबा के टूटे हैं, पुट के प्रीमियम इतने ज्यादा नहीं बने जितने वो डिजर्विंग है कंपेरेटिवली। तो बात करते हैं फिन निफ्टी के ऊपर। फिन निफ्टी के ये हो गया रिजेक्शन लेवल, 580 को ब्रेक करते हो 720 का हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नीचे के जो उसका जो आज का उसका बॉटम है 23,180, अगर इसको ब्रेक करता है तो उसका नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है 23,040 एंड नेक्स्ट इसका फिर सपोर्ट लेवल है 22890 के आसपास फिन निफ्टी यहाँ पर ट्रेवल कर सकता है। अगर आप बिगिनर हो, न्यू ट्रेडर हो, अगर आज अच्छा खासा लॉस हुआ है तो कल रिवेंज ट्रेडिंग मत करना। ये जो ट्रेडिंग डेज है ये आपका कैपिटल वाइप आउट करने वाले डेज हैं। अगर लॉसेस हो रहे हैं तो हट जाइए, अगर छोटे लॉसेस के साथ आप मैनेज कर सकते हो, ओवर ट्रेडिंग का शिकार नहीं होते हो, आप माइंडसेट स्ट्रॉन्ग है, साइकोलॉजी स्ट्रॉन्ग है, तो ही ऐसे मार्केट में इंडल्ज होइए। छोटे स्टॉप लॉस से काम करने वाले 20 पॉइंट 25 पॉइंट स्टॉप लॉस जो रखते हैं ऑप्शंस के अंदर, वो तो बिल्कुल दूर रहिएगा। ऐसे मार्केट में one ratio two, one ratio three मिलने के चांसेस होते हैं, बट इसमें आपको अपना जेब बड़ा रखना पड़ेगा। छोटे जेब से अगर आप काम करोगे, हाई प्रोबेबिलिटी मार्केट यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस लेते हुए आपको ओवर ट्रेडिंग करवाते हुए आपका पूरा कैपिटल लेते हुए चला जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा एंड सॉरी मैं बहुत लेट अपलोड कर रहा हूँ इस वीडियो को। Thanks for watching, will see you in the next video.